हाँ मेरा बच्चा क्या हुआ? क्या हुआ? को को की की?
हेलो माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी बहुत अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। तो आज है दिन संडे और संडे के दिन आज मैं सुबह छः बजे से अपने ब्लॉग को स्टार्ट की और सुबह उठ करके ना सबसे जो पहला मेरा काम रहता है वो काम रहता है घर में डस्टिंग कर लेना, मतलब कि झाड़ू लगा लीजिए, जो भी डस्टिंग का काम है वो करके। और पोछा मैं बाद में लगाती हूँ, पर फिलहाल तो मैं यहाँ पे यहाँ पे जो ना बाहर वाला रूम है इसमें डोडो बैठता है, तो डोडो बैठता है तो उससे क्या होता है ना कि उसको मैं सबसे पहले धो देती हूँ और जो बाहर फूल के पेड़ है वहाँ पे भी मैं उसको धो देती हूँ। तो दोनों को धोने के बाद में अपना पोछा का काम करती हूँ। तो सबसे पहले मैं बस यहाँ पे आ गई हूँ और डोडो पता नहीं कहाँ से ना मछली लेकर के और आ गया था और बैठ करके इसी रूम में ना खाया था। तो मेरा मन सुबह सुबह ही एकदम इतना मूड <laughs> खराब हो गया ना कि क्या बोलूँ। पर फिर भी अब जब हम पाले हुए हैं उसको, मतलब कि डोडो को रखे हुए हैं उस कुत्ते को, तो फिर उसको देखना तो ज़रूरी है ना। और छोटा बच्चा है, जब तक बच्चा रहेगा तब तक ये क्या करेगा ना, इधर उधर से कुछ ना कुछ ला करके खाते ही रहता है। कभी चूहा पकड़ के लाता है तो वो खाते रहता है। जितना मिट्ठू मुझे परेशान नहीं करती है ना, जितना माने कोको चोको ये सब परेशान नहीं करता है ना, उतना ये डोडो जो है सो परेशान करता। कभी कभी लगता है ना कि बेकार इसको बचाई मैं, एक तो टाइम टाइम से इसको खाना भी खिलाओ, ऊपर से ये कुछ ना कुछ ले आकर के अचरा कचरा रूम में, जैसे कि ये ग्रिल है ना तो ग्रिल से अंदर चला जाता है, अभी उतना मतलब कि बड़ा नहीं हुआ है तो ये अंदर चला जाता है, तो बस अंदर में कर देता है।
और अभी जो है ना सो बहुत।
तो बहुत ज़्यादा गर्मी भी पड़ने लगी है, तो सुबह उठ करके सबसे पहले मैं यही काम करती हूँ, पहले ये दोनों को धो करके, और लाइट भी थी अभी तो सोची कि चलो मोटर में पानी चढ़ा रही हूँ। और बाहर में ना मेरा जैसे कि टंकी से ना पानी का कनेक्शन नहीं है, ये डायरेक्ट वाला नल है, तो इसी से मैं सारे मतलब पानी भर करके और ये दो बाल्टी मैं रख लेती हूँ और दो बाल्टी फूल में डाल दूंगी। उसके बाद में ये ग्रिल वाला रूम है सो, और ये बाहर वाला जो प्लास्टर करवाई ना उसको, तो ये सुबह में सबसे पहले मेरा यही काम रहता है कि सुबह झाड़ू दो, उसके बाद में इसको धो दो, उसके बाद में दूसरा जो भी काम है वो सब मैं निपटाती हूँ। बस ये मेरा लगभग लास्ट ही है सुबह का। और अभी ही देखिए कि धूप जो है ना सो अच्छी वाली आने लगी है, तो अभी तो और तेज धूप होगी, तो उससे पहले मैं ये काम को सोचती हूँ कि चलो ये काम को मैं निपटा लेती हूँ, उसके बाद मैं और सब काम करूँगी। यहाँ कल कपड़ा धोई थी तो वही कपड़ा है ये वाले रूम में, तो बस उसको हटा ली। उसके बाद मैं चली गई नहाने, नहा करके और यहाँ पे पूजा करने के लिए मैं बैठ गई हूँ। क्लीनिंग डस्टिंग का सारा काम खत्म है, पोछा उछा भी मैं लगा ली। तो रोज झाड़ू पोछा दिखाना अच्छा नहीं लगता है ना, बस इसलिए मैं नहीं दिखाई। और ये लीजिए भगवान जी का पूजा श्रृंगार जो भी मेरे से हो पाता है सुबह में वो मैं कर लेती हूँ। जो भी फूल चढ़ाने का रहा, प्रसाद चढ़ाने का रहा, धूप दीप दिखाने का रहा, तो बस वो सब करके प्रसाद खा के आ गई हूँ।
और आज है संडे जैसे बोली, और आज छः बजे से बारह बजे तक का मैं रूटीन शेयर करूँगी। और बहुत ही इस वीडियो में हड़बड़ हड़बड़ से मैं करने लगी थी ना, क्योंकि बारह बजे तक का बोल दी थी कि छः से बारह तक का रूटीन मैं आज शेयर करूँगी। और छः बजे मतलब कि ब्लॉग शुरू भी कर दी थी, पर बारह बजते बजते ना मेरा हालत ख़राब हो गया था, क्योंकि वीडियो जैसे कि शूट की, उसके बाद में एडिट करो, उसके बाद में आवाज़ दो, अपलोडिंग, एक्सपोर्टिंग, बहुत झमेला रहता है। पर फिर भी मैं कम्युनिटी में डाल दी थी कि कल ब्लॉग आएगा, तो इसीलिए सोची कि नहीं आज मैं हर हाल में परेशान तो हुई, पर हर हाल में आ, सोची कि नहीं आज इसको मैं पोस्ट करूंगी ही, क्योंकि आप लोग प्यारे प्यारे कमेंट भी करते हैं ना, तो उसका भी मैं इंतज़ार करती हूँ। और आप लोग कमेंट करते हैं, लाइक करते हैं, तो आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत अच्छा लगता है आप लोगों के कमेंट को पढ़ करके, तो लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और कल शाम में ना हम लोग के जैसे जेठ जी की छोटी वाली बेटी है, उनके हस्बैंड आए हुए हैं, मतलब कि जमाई जी मेरे आए हुए हैं, तो वही उनके लिए नाश्ता उस्ता का जो भी हुआ सो मैं नाश्ता में बनाऊंगी। और दीदी भी कुछ बना रही है, कुछ मैं भी बनाऊंगी, तो दोनों घर में अपना मिलजुल कर अच्छा लगता है कि अगर घर में कोई आए ना तो एक घर में कुछ सब्जी बन रहा है, एक घर में कुछ सब्जी बन रहा है, तो दो सब्जी तीन सब्जी मिल जाता है आराम से, मतलब कि कम मेहनत, एक दो सब्जी आप बना लीजिए, एक दो सब्जी जेठानी, जैसे कि मैं एक दो सब्जी बना ली, एक दो सब्जी जेठानी जी बना ली, अब तो हो जाता है, अच्छा लगता है। कल रात में भी वही हुआ। अभी जैसे कि मॉर्निंग है तो मॉर्निंग में मैं तड़का बना लूंगी और कुछ मीठा है, उसके बाद में सब्जी चन, चना और झींगी में काट करके झींगी रखी हूँ और चना फुला करके उसका सब्जी हो जाएगा, तो मॉर्निंग का नाश्ता खत्म हो जाएगा। बस हस्बैंड कुछ सब्जी लेकर के आ गए हैं, तो वही सब्जी मैं क्या की ना कि अच्छे से रख दी फ्रिज में। और यहाँ पे चना दाल मैं उबालने के लिए चढ़ाई थी, तो वो चना दाल बचा हुआ था, कल मार्केट से मंगाई थी, तो बस उसको मैं डिब्बे में डाल ले रही हूँ। सत्तू अभी का ना बहुत ज़रूरी हो गया है गर्मी के सीजन में। अच्छा, एक कमेंट आया था कि आप सत्तू कैसे बनाती हैं, तो देखिए सत्तू बनाने का बहुत सारा तरीका है, पर मैं सिंपल सा तरीका में से बनाती हूँ। जैसे कि सत्तू डाली, नमक डाली, प्याज काट के छोटा-छोटा टुकड़ा में डाल दी और हरी मिर्च और जीरा का पाउडर, बस यही डाल करके, नमक यही डालकर, काला नमक सफ़ेद नमक जो भी हो उसको डाल करके मैं चला देती थी। पर अभी क्या हो गया है ना कि सत्तू जो है ना सब चटपटा मतलब बन रहा है मेरे यहाँ। जैसे चटनी बनाती हूँ तो चटनी डाल देती हूँ, धनिया वाली चटनी बनाई तो वो डाली, पुदीने वाली आम की चटनी बनाई तो वो डाल दी, तो उससे भी सत्तू का टेस्ट जो है सो बहुत अच्छा आता है। जैसे फिलहाल आज तो मैं जो सत्तू का शरबत बना रही हूँ, हस्बैंड जैसे कि बोले ना कि पहले चलो एक एक गिलास सत्तू का शरबत पी लेते हैं, गर्मी है ना तो डिहाइड्रेशन होने की बहुत मतलब की संभावनाएं होती है, तो जब भी मन करे ना कि हाँ थोड़ा हल्का पानी पीने का मन कर रहा है ना, तो एक गिलास करके पानी पीजिए। मन जैसे कि करे कि आधा गिलास पानी पिए तो फिर भी एक गिलास पानी पीजिए, या तो ग्लूकोज पानी पीजिए, सत्तू पानी पीजिए, या बेल का पानी पीजिए, बेल मतलब कि बेल का शरबत पीजिए, या कोई भी शरबत। अभी अपने आप को ना डिहाइड्रेशन से जरूर बचाइएगा, क्योंकि बहुत गर्मी, और गर्मी का क्या है ना, अभी हम लोग के यहाँ ग्यारह तारीख से गर्मी शुरू हुई है, ग्यारह मई से, जैसे कि आज है पंद्रह मई, कल शायद चौदह मई है आज।
तो ग्यारह मई से हम लोग के यहाँ गर्मी शुरू हुई है, अभी तो हम कंबल धोए भी नहीं, हटाए भी नहीं है, तो वो उसको भी निपटाना है। यहाँ पे सत्तू लेकर के आ गई और आराम से मतलब कि शांति के साथ मैं यहाँ पे सत्तू पी लेती हूँ। उसके बाद में बेल भी देखी कि बेल भी है, तो आज दोपहर में बेल का शरबत भी बनाऊंगी। बस सत्तू पी, उसके बाद मैं आ गई हूँ फिर से मैं किचन में। और किचन में आकर यहाँ पे तड़का के लिए मैं प्याज, लहसुन, अदरक जो भी जैसे तड़का बनता है, तड़का मसाला दे करके वही तड़का मैं चढ़ा दी। और साथ में उधर चना और झींगी का सब्जी भी चढ़ा दी, थोड़ा सा आलू पटल का भुंजिया। तो यही मॉर्निंग का नाश्ता हो जाएगा और इसी में हम लोग खा लेंगे। तो बस यहाँ पे ये तड़का भी तैयार है। और ये सिंपल सा तड़का ना, जैसे कि मेरे हस्बैंड को ना घी वाला तड़का ही अच्छा लगता है। घी में अगर फ्राई कीजिए ना प्याज लहसुन को, और मैं जब तड़का बनाती हूँ ना उसमें थोड़ा सा प्याज जो है ना ज़्यादा डीप करके नहीं भूनती, हल्का सा भून करके ही जो भी मसाले रहते हैं उसको डाल देती हूँ। और यहाँ पे मैं पीसी चटनी दोपहर के खाने के लिए, और साथ में ये हल्दी। हल्दी का जैसे कि सूखा हल्दी का मैं पाउडर बनाती थी ना, तब मिक्सी का जार जो है ना, सो मेरा एक दो ठो जार टूट गया। जार नहीं, उसका जो ब्लेड होता है ना, वो ब्लेड टूट गया। तो इसलिए अभी मैं क्या कर रही हूँ ना, थोड़ा देर के लिए हल्दी को पानी में डाल देती हूँ फूलने के लिए। उसके बाद में एक टिफिन हल्दी पानी दे करके और ये मिक्सी में पीस करके रख लेती हूँ फ्रिज में, तो खराब नहीं होता है, कोई टेस्ट में कोई अंतर भी नहीं आता है। और मिक्सी का जो ब्लेड है, मिक्सी मतलब कि जार का जो ब्लेड है वो भी नहीं टूटता है। यहाँ पे दोपहर के लिए मैं कटहल काट करके रखी, थोड़ा सा दाल में चढ़ा दी। रात के लिए अभी ही मैं तैयारी भी करना शुरू कर दी। दाल रात में जैसे कि चना दाल भर करके बनाऊंगी ना, तो उसके लिए अभी दाल को उबालने के लिए इंडक्शन पे ही चढ़ा दी। वो उबल जाएगा तो पीस करके भून करके मैं रख दूंगी, रात में ही वो काम देगा। यहाँ पे आ गई हूँ, कपड़े उपड़े नाश्ता उस्ता हो गया है हम लोगों का, तो कपड़े धोल करके रखी थी, उसको मैं डाल देती हूँ बाहर में सूखने के लिए। अभी छत पे नहीं जाती हूँ रखने के लिए, सुखाने के लिए, अभी यही बाहर वाले रूम में ही रख देती हूँ, तो आराम से कपड़ा सूख भी जाता है, नीचे गिरता भी नहीं है। बाहर में क्या है ना कि कभी-कभी हवा चलती है ना, तो उससे भी क्या होता है ना कि कपड़ा छत पे गिर जाता है और कोको चोको चले हुए रहता है, तो फिर वो जब कपड़ा छत पे गिर जाता है, फर्श पे ही गिरता है, साफ ही है, पर फिर भी मेरे मन में रहता है ना कि नहीं पूजा करती हूँ तो इसके लिए मैं क्या करती हूँ ना कि फिर से उस कपड़ा को खंगाल करके और पसार देती हूँ। तो यहाँ पे मैं क्या की ना कि यहीं पे डाल देती हूँ और यहाँ पे हवा से मतलब कि गिरती भी नहीं है कपड़ा, तो बस इसीलिए यहीं पे रख देती हूँ। बस उस कपड़े को तर मतलब कि पसार दी सूखने के लिए। और यहाँ पे आ गई हूँ मैं, ये कूलर जो है ना रात में बहुत जोरों की गर्मी लग रही थी, तो कूलर चलाने के लिए सोची कि चलो कूलर चलाती हूँ। तो पंखा जैसे ही पानी देने के लिए गई ना, देखने खोलने के लिए उसको पानी मतलब कनेक्शन करने के लिए कि कूलर में पानी भर दूँ, तो कूलर में देखी ना कि पूरा अंदर से बंद था ना, तो।
पूरा जाला भरा हुआ था। तो हस्बैंड को बोले कि नहीं, इसको अब नहीं चलाएँगे, कल इसको तो पहले इसको अच्छे से साफ करेंगे अंदर में ना, तब पानी डाल करके कूलर को चलाएँगे। तो अभी क्या की ना कि यहाँ पे ले आई और पूरा कोशिश मैं की इसको खोलने का, उसका जो किताब दिया था ना तो उसको भी पढ़ के मैं पूरा कोशिश की, यूट्यूब पे वीडियो भी देखी, पर क्या हुआ ना कि नहीं खोल पाई। तो या ये जो है ना हमारे दामाद जी हैं छोटे वाले, तो वो भी पूरा कोशिश किए कि रुकिए चाची हम इसको कर देते हैं, पर नहीं हो पाया। तो बस उसी तरह से पानी चला करके और चढ़ा, मतलब कि पानी डाल करके और चला दी कूलर को कि चलो पहले कुछ तो पानी चल जाए, उसके बाद में जो पीछे से निकालने वाला है पानी, उससे पानी इसका निकाल दूँगी तो कुछ कचरा तो साफ हो ही जाएगा। यहाँ पे अभी दोपहर का टाइम है, थोड़ा सा मैं साग बनाई और थोड़ा सा ये बेसन का जो सब्जी होता है ना, तो वो वाला मैं सब्जी बना रही हूँ। और जैसे पपड़ा वाला जो सब्जी होता है ना, ये कम तेल में बन भी जाता है और खाने में भी अच्छा लगता है। जैसे ज़्यादा तेल में वो सब बेसन का सब्जी बनता है, उसमें तेल, वैसे तो मैं तेल देती नहीं हूँ, पर फिर भी थोड़ा सा ज़्यादा तेल लगता है, बेसन की सब्जी में लगता ही है। देखिए इतना थोड़ा सा मैं तेल ली एक चम्मच के करीब, और उसी में मैं डाल दी ये जीरा, उसके बाद में मेथी और सरसों, प्याज, करी पत्ता, तो इसी का फोड़न मैं डाली। और बेसन में मैं डाली थी थोड़ा सा, जैसे आम का चटनी में रखी थी उसको, उसके बाद में थोड़ा सा हींग, उसके बाद में नमक और थोड़ा सा जो मसाला था सो, बस उसी को डाल करके ये पापड़ी बना ली, उस मैंने पापड़ा <laughs> जैसन बना दी वो उसको। और मसाले में मैं ली थी सरसों, मिर्चा, लहसुन और एक टमाटर, उसी के साथ पीस ली थी। तो बस उसी प्याज में ये सबको फोरन को, मतलब कि फोरन प्याज वाला जो फोरन था उसमें मसाले डाली, भुनी और पानी डालकर ये सब्जी तैयार हो गया है। और मैं कुछ सब्जी बनाऊँगी, जैसे कटहल का सब्जी है और कटहल का बड़ा बना दूँगी, तो दोपहर का खाना मतलब कि हो ही जाएगा, तड़का है ही। और दीदी भी कुछ सब्जी बनाई है तो उधर से भी आ जाएगा और यहाँ से भी कुछ सब्जी हो जाएगा, तो मिला करके जमाई जी जो है हमारे दामाद जी जो खा लेंगे। बस यहाँ पे सब्जी बनाई, उसके बाद में यहाँ पे आ गई हूँ, बोले कि चाची जी थोड़ा सा चाय पिलाइए, तो बस यहीं पे चाय बनाने के लिए आ गई। और चाची जी का तो मन हमेशा रहता है चाय पीने का, अगर कोई बना कर पिला दे तो और अच्छा, अगर कोई मतलब कि चाय पीने वाला मिल जाए तो भी अच्छा। हस्बैंड उतना चाय पसंद नहीं करते हैं, पर फिर भी अभी गर्मी का समय है ना इसलिए, पर फिर भी मेरे लिए वो भी मन मार के पी ही लेते हैं।
तो बस काम को निपटा करके आ गई हूँ थोड़ा सा ये चकोरिया मकोरिया से खेलने के लिए। तो ये देखिए कैसी है चकोरिया। आए बेटा की की, तो ये देखिए क्या हुआ, क्या हुआ, क्या हुआ, क्या हुआ? चुप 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 चुप। क्या हुआ, क्या हुआ तुम लोग को, क्या हुआ तुम लोग को, बोलो।
और इसी के साथ आज के वीडियो को भी मैं एंड करती हूँ। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। आप लोग अपना पूरा पूरा ख्याल रखिएगा।